सितंबर का महिना मनुरंजन के लिहाद से बेहधी खास होने वाला है जिन फिल्मों का इंतजार कई महिनों से फैंस कर रहे थे अब वो सिनिमा घरों में रिलीज होने जा रही है चलिए बताते हैं सितंबर में रिलीज होने वाली बड़ी फिल्मों के नाम ब्रहमास्त्र रणवीर कपूर और आलिया भट स्टार ब्रहमास्त्र का इंतिजार फैंस को लंबे समय से है लगबग 8 सालों से बन रही ये फिल्म 9 सितंबर को सिनेमा गरों में विलीज होने जा रही है रिपोर्ट की माने तो ये फिल्म बॉलिवुट की अब तक की सबसे महेंगी फिल्मों में से एक है जो ग्राफिक्स के जरी एक अनूठी दुनिया का आपको एहसास कराईगी लगबग 400 करोड के बजट में बनी ये फिल्म में अमिता बच्चन और नागर जुन जैसे सुपर स्टार भी है जिसके बाद अगली फिल्म है सनी दियॉल की चुप सनी दियॉल लंबे समय के बाद बड़े परदे पर फिर से वापसी करने जा रही है 23 सितंबर को ये फिल्म रिलीज होगी जिसमें सनी के साथ दलकीर सल्मान, पूजा भर्ट भी एहम किरदारों में है इस रोमेंटिक साइको थ्रिलर फिल्म के ट्रेलर रिलीज डेट का भी खुलासा कर दिया गया है लगबक साथ करोड के बजट में पनी फिल्म चुप का ट्रेलर पांच सितंबर को रिलीज किया जाएगा और ये फिल्म 23 सितंबर को रिलीज होगी जिसके बाद अगली फिल्म है विकरम वेधा एक्शन ड्रामा से भरपूर विकरम वेधा भी इसी महिने रिलीज होने जा रही है बता दे कि ये साउथ की फिल्म विकरम वेधा की ही हिंदी रिमेक है जिसमें सैफ अली खान और रितिक रोशन साथ में दिखेंगे 175 करोड के बजट में बनी ये फिल्म 30 सितंबर को रिलीज होगी जिसके बाद अगली फिल्म है पॉनियन सेल्वम देश भर में इन दिनों साउथ फिल्मों की लोग प्रियता लगातार बढ़ती जा रही है मोस्ट अवेटिट फिल्म पॉनियन सेल्वम भी 30 सितंबर को रिलीज होने जा रही है जिसमें एश्वरा राई भी कई सालों के बाद बड़े परदे पर दिखेंगी 500 करोड के बजट में बनी इस फिल्म को कई भाशाओं में रिलीज किया जाएगा ये चौल समराज के राजा की कहानी है अक्षय कुमार की कटपुतली रिलीज हो चुकी है हिट मशीन कहे जाने वाले अक्षय कुमार के लिए साल वैसे तो बेहदी थंडा साबित हुआ है तीन फ्लॉप फिल्मों के बाद अक्षय कुमार की चौती फिल्म कटपुटली दो सितंबर को रिलीज हो चुकी है। फिल्म देखने के लिए आपको घर से निकलना तक नहीं पड़ेगा क्योंकि ये फिल्म दिजनी प्लस होट स्टार पर रिलीज हुई है। खैर इन दिनों वैसे तो बॉइकोट का ट्रेंड काफी चल रहा है जिसके चलते लाल सिंग चड़ा सहिच रक्षा बंदन दोबारा जैसी फिल्में बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप हो गए। अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि इस बॉइकोट ट्रेंड के बीज सितंबर के महीने में रिलीज हो रही ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कमाल कर पाती है या नहीं।